दोस्तों गर आप भी रोहित शर्मा, सर्फरास खान और जडेजा को बेहत खदरनाग बलेबास मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा आज की वीडियो का लाइक टारगेट केवल 400 लाइक का है तो दोस्तों वीडियो को दिल से लाइक करना ना भूलें धन्यवाद दोस्तों श्री लंका के खिलाफ पहले टेस्ट मैच के पहले दिन जब भारत के गिर चुके थे 50 रन के कुल स्कोर पर 4 विकेट मुश्किल में थी हमारी भारतिय टीम तब भारत के कप्तान रोहित शर्मा ने संकड मोचन बनते हुए ठोका श्रतक तो ये देख सर्वरास खान और रविंदर जडेजा का भी जमकर दहाडबला जी हां दोस्तों तो अपनी धाकड बलेबाजी से कैसे उन्होंने करवाई टीम इंडिया की वापसी उनकी दुआधार बैटिंग के साथ साथ इस पहले टेस्ट मैच के पहले दिन की रोमान्चक हाईलाइट का पूरा वीडियो भी हम आपको दिखाने जा रहे हैं तो हमारे साथ अंतर तक बने रहीएगा लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि रोहित कोहली सर्फरास और जडेजा में कौन सबसे बहतरीन टेस्ट खिलाडी है अपनी कीमती रहे नीचे कॉमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों जैसा कि आप तो जानते हैं कि भारत का श्रीलंका दोरा बराबरी पर खड़ा है टी-20 सिरीज भारत ने अपने नाम करी तो वंडे सिरीज श्रीलंका के नाम रही जिसके बाद टेस्ट सिरीज के हिसाब बराबर करने के लिए टीम इंडिया आर प्रिंदासा से लाड़ी मारने के समान साबित हुआ क्योंकि पहले दिन जब टीम इंडिया बैटिंग करने के लिए आई तब पहला सेशन तो हमारे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा जिया दोस्तों दरसल लंच से पहले टीम इंडिया ने अपने चार बल्लेबास पचास रनों के भी तर ही गवा दिये थे टीम इंडिया मुश्किल में नजर आ रही थी ऐसा लगने लगा था कि अब तो भारतिय टीम का कुछ नहीं हो सकता यहां से यादी टीम इंडिया डेर सो रन भी बना ले तब श्री लंका से लड़ाई लड़ पाएगी वरना तो भारत का बेड़ा गर कह लेकिन दोस्तों जब तक भारतिय कप्तान रोहिच चर्म मैदान में मौझूद हैं वो नामुम्किन से नामुम्किन मैच भी जान डाल देते हैं और आज के मैच में ही वो ऐसा कुछ हमें देखने को मिला जहां एक समय तो ऐसा था जिसे देखकर सबकी सासे ही थम गई थी जी हाँ आपको बता दे टीम इंडिया को इस मैच में विस्पोटक शुरुआत दिलाने के लिए ये शेस्वी जैसवाल के साथ भारतिय कप्तान रोहिच शर्मा की खतरनाग जोड़ी मैदान में उतरी थी लेकिन दोस्तों शुरुआत में ही श्री लंका के कप्तान जी सिल्वा ने फैसला किया कि वो अपने सबसे बड़े मैच विनर कमिंडू मैंडेस से गेंदाजी करवाएंगे और अपना ये तीर निशाने पर लगा जब मैंडेस ने दूसरे ही ओवर में खतरनाग लग रहे ये शेस्वी जैसवाल का शिकार टीम इंडिया को पहला लोड रहा है टी ट्वेंटी और वंडे में तो उनका बल्ला नहीं चला और टेस्ट क्रिकेट में जो उनसे उमीदे थी उस पर भी इस खिलाडी ने पहले टेस्ट मैच में पानी फेर दिया जहां ये शुभुमन गिल भी केवल बारा रन बनाकर पवेलियन लोट जाएं कप्तान रोहिच शर्मा मैदान में थे लेकिन उनका साथ निभाने के लिए तो कोई भी तैयार नहीं था विराट कोहली ने आदे ही चौके से अपना खाता तो जरूर खोला लेकिन ये खिलाडी भी केवल छे रन बनाकर अशिता फर्नांडो का शिकार हुआ तो रिशप पं का साथ निभाने के लिए सर्फरास खान को भेजा गया जहां सर्फरास खान से ही उम्मीद लग रही थी कि इन मुश्किल पर इस्थितियों में वही कप्तान रोहिच शर्मा का साथ निभाएंगे अब दौनों बल्लेबाजों ने जैसे तैसे करके चार विकेट के बाद पह पारती टीम को यहां से कम से कम दोस्तों रंके करीब ले जाने का और अब रोहिच शर्मा को नचाने लंच काल के बाद ऐसा क्या सूचा उन्होंने कुछ सोचे समझे बिनाई चौके चखकों की बरसात करना शुरू कर दी जी यहां दोस्तों वो समझ चुके थे कि इस मैदा पले को पलटने का काम करेंगे दोनोबल लिबास बल्लों से मिलकर अब चौके चखकों की बरसात करना शुरू कर दिया मैच तेजी से आगे बढ़ता चला गया दर्शकों को भी अब आनन्द आने लग गया जो स्कोर भारती टीम का पहले सेशन में मातर 80 रन पर टिका हुआ अब वही स्कोर दूसरे सेशन में 200 पार कर गया जियां दोस्तों आप सभी को सुनकर भी हरानी होई होगी क्योंकि यहां रोहिच शर्मा ने अपना शटक पूरा कर लिया था जियां इन मुश्किल परिस्थितियों में मुश्किल पिच पर भी रोहिच शर्मा ने हार नहीं म और दोस्तों यहां पर रोहित शर्मा का साथ निभाने वाले सर्वरास खान ने तो अपना अर्द शतक वो भी टेस्ट क्रिकेट में मातर बासर गेंदों में पूरा कर दिया अब दोनों बलेबाज इस चर्म पर बलेबाजी कर रहे थे कि श्री लंका के गेंदबाजों को सोचना पढ़ रहा था कि आकिरकार भारत के बलेबाजों को आउट कैसे किया जाए यहाँ पर दोस्तों रोहित शर्मा को आउट करने के लिए कप्तान धननजडी सिल्वा हर तरह की रणनीती बना रहे थे और वो जानते थे कि रोहित का एक विकेट गिरते यहाँ पर मुकाबला जरूर भसेगा लेकिन यहाँ पर रोहित शर्मा पहले ही तैयार थे जिसे देखकर श्री लंकाई गिंद बाजों के मन में चूहे काट रहे थे कि आकिरकार अगर रोहित का बल्ला ऐसे ही चलता रहा तो वो मुकाबले में जरूर पिछर जाएंगे यहाँ पर रोहित शर्मा ने अपना अक्रामा ग्रूब धारन कर लिया लेकिन इस मुकाबले में एक सोडन चास रन बना कर जब रोहित खेल रहे थे तब ही उनका विकेट कमिंडू मैंडिस को मिला जी हाँ दोस्तों कमिंडू मैंडिस ने लेक ब्रिक के गेंद के बाद रोहित शर्मा को पुल शॉट खेलने पर मजबूर के और पुल शॉट लगाने के लिए गए रोहित शर्मा जहां अकसर छक्के बटोरते हैं तो वहाँ जहां आज एंजलो मैथ्यूज ने ये शांदा जड़े जा जहां रविंद्र जड़े जा और सर्फरास खान ने मिलकर अब इस स्कोर को आगे बढ़ाना शुरू कर दिया इस दौरान सर्फरास खान का विकेट 85 वे ओवर की चौती गेंद पर गिरा जब आज का दिन समाब्त तो होनी जा रहा था तब एंजलो मैथ्यूज उसने आकर दिनेश चंदिमल के हाथों सर्फरास खान को आउट करवाया और सर्फरास खान का विकेट गिरते के साथ ही आज का ये मुकाबला भारती टीम के लिए थोड़ा सा पेचिता जरूर हो गया जहां सर्फरास 86 रन बना कर पवेलियन लोटे लेकिन दोस्तों अभी भ मुकाबले के दोरान इस पिच पर 89 रन की पारी खेल ली है और दोस्तों अब अगर रविंद्र जडेजा चाहें तो बड़ी आसानी से भारती टीम को पहली पारी में 400 रन के पार दूसरे दिन करवा सकते हैं और अगर रविंद्र जडेजा ने ये कारनामा कर दिखाया तो जडेजा की वजह से भारत की टीम इस मुकाबले को जीतने की प्रबल दावेदार हो जाएगी क्योंकि हमें नहीं लगता कि 400 के पार अगर भारत की टीम गई तो श्री लंका की टीम 400 के करीब भी पहुँच पाएगी और अगर भारत एक तरफा मैच जीतेगा वो भी श्री श्री लंका को दौनो पारी में बल्लेबाजी लगातार दे कर तो दोस्तों ऐसे में यहां रोई चर्मा रविंद्र जडेजा और सर्फरास खान की बदौलत इस मुकाबले में भारतिय टीम में वापसी करली और भारतिय टीम ने आज का दिन समाप्त होने तक 90 ओवर तक बल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद